हर हर महादेव, Shree Shivay Namastubhyam. आप सभी को पता है कि सावन का बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है और सबसे पवित्र दिन आ गया है अष्टमी का, जो कि सोमवार को पड़ रही है और साथ ही साथ सावन भी है जो इस महीने को बहुत ही खास और पवित्र बनाती है। तो मैं इस वीडियो में आपको दो उपाय की बात बताऊंगा, तो आप ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं अपने पहले उपाय की ओर। आज के टाइम में बहुत लोगों के घर में प्रॉब्लम होती है कि उसके घर में लक्ष्मी नहीं आती है। अगर लक्ष्मी आती है तो वह जल्दी से खर्च हो जाती है, रुकती नहीं है। कहीं ना कहीं वह लक्ष्मी घर से चले जाती है। आपके व्यापार में घाटा हो रहा हो तो आपको इस उपाय को जरूर करना चाहिए। आपको क्या करना होगा, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा बेल का पेड़। आपको इस बेल के पेड़ के पास जाना है। जाने के बाद आपको इस बेलपत्र के नीचे घी का दीपक लगाना है। आपको घी का दीपक लगाना है और लगाने के बाद आपको अपना जो भी प्रॉब्लम है उसको कहते हुए श्री शिवाय का नमस्तुभ्यं का स्मरण करते हुए दीपक को जलाना है। दीपक जलाने के बाद आपको उस बेल के पेड़ की जो मिट्टी है उस मिट्टी को थोड़े से उठा करके आपको ले आना है। बेलपत्र की मिट्टी लाने के बाद आपको इस मिट्टी को अपने घर पर लाना है, यानी कि बेलपत्र की जो मिट्टी है उसको थोड़ा सा उठा करके आपको घर पर ले आना है। घर पर किसी भी स्थान पर उस मिट्टी को रख देना है। चाहे तो आप अपने गमले में रख सकते हैं या फिर घर के किसी स्थान पर रख सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर में हमेशा धन संपदा बनी रहेगी, माँ लक्ष्मी का वास होता रहेगा। तो आप इस उपाय को जरूर करिएगा। आपको आ गई होगी समझ में। तो चलो आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे उपाय की ओर। इस उपाय में भी आपको धन संपदा की कमी है, माता लक्ष्मी का वास नहीं हो रहा है, तो करना है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा इस तरीके से आपको 5 कमलगट्टे लेने हैं। अगर फूल मिल जाए कमल का तो और भी अच्छा है, अगर नहीं मिले तो आपको 5 कमलागट्टा ले लेना है। इस तरीके से आपको कमलागट्टा ले लेना है। ठीक है, आपको 5 कमलागट्टा लेना है। साथ ही साथ आपको लेना होगा एक तांबे के लोटे में जल। आपको जल को अपने घर से ही भरना है।
जल को घर से भरने से पितृ दोष समाप्त होते हैं, तो आपको इसमें जल भरना है। जल भरने के बाद आपने जो 5 कमल गट्टे रखे हैं उसे पांचों कमल गट्टे को इस जल के अंदर डाल देना है। डालने के बाद आपको इसको लेकर चले जाना है महादेव के शिवलिंग के पास। आपका फेस होगा उत्तर दिशा की ओर, यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन में। और इस जो कमल गट्टे वाला जो जल है इसको आपको महादेव के शिवलिंग के ऊपर Shree Shivay Namastubhyam का स्मरण करते हुए धीरे धीरे समर्पित करना है। अपनी मन की कामना को कहते हुए समर्पित कर देना। आपके घर में हमेशा धन संपदा बनी रहेगी, माता लक्ष्मी का वास बना रहेगा। तो आप इस उपाय को ज़रूर करिएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूरी करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। हर हर महादेव, Shree Shivay Namastubhyam.